हेलो बच्चों, how are you? I am shivam और ये है Oxford English grammar, Oxford junior English grammar की क्लास, जिसमें आज हम लोग चैप्टर एट पढ़ेंगे जो कि है कंजंक्शन। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है कंजंक्शन पढ़ने के पहले आप ध्यान दें कि यहाँ एक शब्द जो है इसमें जुड़ा है जंक्शंस, ठीक है। आप इसी से इसको ध्यान में रखें हमेशा। कंजंक्शन, जंक्शन क्या करता है, कन को छोड़ दीजिए, ये कन को आप हटाइए, जंक्शन को याद रखिए। जंक्शन क्या करता है, जो स्टेशन पे, जिसको हम जंक्शन कहते हैं, ट्रेन आके रुकती है, ये जंक्शन है और एक ये जंक्शन है। मान लीजिए कि ये पटना है और ये जो है <clears throat> ये जो है ये दिल्ली है। तो जंक्शन क्या करता है, यहाँ से ट्रेन चली, यहाँ पे आई, यानी दो शहरों को जोड़ने का काम करता है जंक्शन, ठीक है। ट्रेन यहाँ से चली और यहाँ पे पहुँची, या फिर यहाँ से चली यहाँ पे पहुँची। तो इसका मतलब ये हुआ कि जंक्शन एक जोड़ने वाला वर्ड, ऐसा वर्ड जो जोड़ता हो। तो जंक्शन क्या करता है, दो शहरों को जोड़ता है। वैसे ही जो कंजंक्शन है ये क्या करता है, दो वर्ड्स को, फ्रेजेज को, क्लॉज को, इन सब को जोड़ता है। तो आइए हम देखते हैं कि कैसे जोड़ता है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे फर्स्ट सेंटेंस जो है वो है Ram and Shyam are brothers. यहाँ एंड आप देख रहे होंगे, ये क्या कर रहा है, राम को और श्याम को जोड़ रहा है। यानी कि राम को और श्याम को अगर जोड़ना हो तो हमने क्या यूज कर दिया, एंड यूज कर दिया। तो ये जोड़ रहा है, यानी सेंटेंस में इन दो वर्ड्स को जोड़ने का काम एंड कर रहा है, इसलिए एंड क्या है, कंजंक्शन है। यहाँ सेकंड में देखिए, early to bed and early to rise is a good habit, ठीक है। यहाँ अर्ली टू बेड और अर्ली टू राइज को क्या जोड़ रहा है, एंड जोड़ रहा है, इसलिए एंड क्या है, कंजंक्शन है। तो इसीलिए वैसे वर्ड्स जो वर्ड्स को जोड़ें, ठीक है, वैसे वर्ड्स जो वर्ड्स को जोड़ें, क्लॉज को जोड़ें, फ्रेजेज को जोड़ें, उन्हीं को हम कहते हैं कंजंक्शन। यहाँ देखिए, you will pass if you work hard, ठीक है, इफ, तो इफ क्या है, कंजंक्शन है, ये जोड़ रहा है इन दो को। You will pass if you work hard, ठीक है। Rita is simple but, but यहाँ देखिए बट लिखा हुआ है, तो बट क्या है, रीता तो सिंपल है लेकिन गीता चालाक है, गीता इज क्लेवर। तो लेकिन जो है ये क्या है, बट जो है क्या है, कंजंक्शन है।
ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे वही चीज़ जो है जो मैंने अभी बताई है, लिखी हुई है, आप चाहें तो रोक के पढ़ सकते हैं। कनेक्टिंग वर्ड्स, ठीक है, कनेक्टिंग वर्ड्स को हम क्या कहते हैं, कंजंक्शंस कहते हैं। आगे आइए, अगर हम बात करें डेफिनेशन की, परिभाषा की, तो हिंदी वालों के लिए कंजंक्शन वह शब्द है जो शब्दों, शब्द समूहों, वाक्यांशों, उपवाक्यों या वाक्यों को जोड़ता है। मैंने पहले ही कहा था कि वर्ड्स को, फ्रेजेज को, क्लॉज को, सेंटेंसेज को, सबको जोड़ता है, वैसा ही वर्ड जो है वो कंजंक्शन है। इंग्लिश के लिए a conjunction is a word which use to join words, phrases, words, phrases, clauses और सेंटेंसेस टुगेदर। सबको टुगेदर मीन्स एक साथ, ठीक है, एक साथ जोड़ने वाले वर्ड्स जो होते हैं, किसको किसको, वर्ड्स को, फ्रेजेज को, क्लॉजेज को, इन सबको। अभी हमने ऊपर भी एग्जाम्पल देखा था, अभी हम नीचे भी देखेंगे। यहाँ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, आप इसको रोक के पढ़ सकते हैं। वीडियो पॉज करें और इसको पढ़ें, क्योंकि वीडियो को कम समय में बनाना है इसलिए मैं तेज़ी में पढ़ा रहा हूँ। हाँ, आपको समझ समझ में आएगा, इसकी पूरी गारंटी है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, कुछ नोट दिया हुआ है, ठीक है, इसको समझना ज़रूरी है। मेरे पिछले जो वीडियोज हैं उनमें ये सभी इन चीज़ों की चर्चा मैंने की है। अगर आपने नहीं देखा है तो वहाँ जाएं, मेरे वीडियो के पोर्टल पे जाएं यूट्यूब के, और प्लेलिस्ट में जाके आप वीडियोस को देख सकते हैं। यहाँ देखेंगे कि आप कह रहा है कि रिलेटिव प्रोनाउन, रिलेटिव एडवर्ब्स तथा प्रीपोजिशंस भी कनेक्टिंग वर्ड्स हैं। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि कनेक्टिंग वर्ड्स नहीं है। तो फिर कंजंक्शन क्या है? कंजंक्शन भी कनेक्टिंग वर्ड है। कैसे हम फ़र्क करेंगे कि कहाँ कंजंक्शन है और कहाँ ये कंजंक्शन जो है कि नहीं है, कहाँ पे वो कंजंक्शन जैसा दिखने वाला वर्ड प्रीपोजिशन हो जाता है, कहाँ पे जो है कि वो एडवर्ब हो जाता है, कहाँ रिलेटिव प्रोनाउन हो जाता है। तो इस चीज़ को समझना होगा। ठीक है, कह रहा है कि वाक्यों में ये रिलेटिव प्रोनाउन, एडवर्ब, प्रीपोजिशन के रूप में होता है, साथ ही प्योर कंजंक्शन के रूप में भी होता है। इसे हमें समझना पड़ेगा। और अक्सर कॉमन एरर्स जो आते हैं कंपटीशन के एग्जाम एग्जाम्स में, उनमें ये चीज़ जो होती है वो पूछी जाती है। तो इसलिए कंपटीशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इसको ध्यान से समझें, ध्यान से पढ़ें। और जो क्लास के बच्चे हैं टेंथ क्लास तक के, उनके लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है। तो आइए हम ध्यान से समझते हैं कि क्या कहता है, क्यों हम कहाँ इसको कंजंक्शन समझेंगे और कहाँ जो है कि हम समझेंगे कि प्रोनाउन है या फिर एडवर्ब है या फिर कुछ और है। देखिए, कहता है कि इस संदर्भ में आप इतना ध्यान रखें कि कंजंक्शन सिर्फ जोड़ने का काम करता है। कंजंक्शन क्या करता है? सिर्फ जोड़ने का काम करता, सिर्फ जोड़ने का, बाकी कुछ नहीं। बाकी क्या करते हैं?
कह रहा है कि जबकि रिलेटिव प्रोनाउन दो क्लॉजेज को जोड़ने के साथ साथ अपने पूर्व आए नाउन या प्रोनाउन का संबंध अपने बाद आने वाले क्लॉज से जोड़ता है, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। ये कैसे, ये अभी आगे आपको तुरंत समझ में आएगा। इसको बस क्लियर करें कि रिलेटिव प्रोनाउन दो क्लॉजेज को जोड़ने के साथ साथ अपने पूर्व आए नाउन प्रोनाउन का संबंध अपने बाद आने वाले क्लॉज से जोड़ता है, ठीक है ना। कैसे, यहाँ समझिए, यहाँ ध्यान दीजिए कि this is the book that I bought yesterday. यहाँ पे दैट जो है कि आपने अगर नहीं पढ़ा होगा तो आप सीधे कहेंगे कि ये कंजंक्शन है, ठीक है, क्योंकि आपने सिर्फ कंजंक्शन पढ़ा था, वो भी ठीक से नहीं पढ़ा होगा, तो आप कहेंगे ये कंजंक्शन है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ ध्यान दीजिए कि ये this is the book that मतलब कि किसकी बात कर रहा है, उस बुक की बात कर रहा है जो आई बॉट यस्टरडे, मैंने कल खरीदी थी। तो किस बुक की, दिस इज द बुक, यानी कि ये दैट क्या कर रहा है, अपने पिछले सेंटेंस में बुक को एनालाइज कर रहा है कि ये वही किताब है जो मैंने कल खरीदी थी। यानी क्या हुआ, ये दैट क्यों आया, इस बुक को एनालाइज करने के लिए आया है। दिस इज़ द बुक, यह वही बुक है। कौन सी बुक, जो मैंने कल खरीदी थी। यहाँ ये दैट जो है ये कंजंक्शन नहीं है, ये क्या है, ये है रिलेटिव प्रोनाउन, क्योंकि ये रिलेट कर रहा है, ठीक है, ये रिलेट कर रहा है इसलिए ये रिलेटिव प्रोनाउन है। ध्यान रखें दैट कंजंक्शन भी होता है, लेकिन उसकी शर्त क्या है कि दैट बस सीधे आए, चुपचाप आए, कोई उसका वो ना हो कि हाँ क्यों। यहाँ ध्यान दीजिए क्यों, क्योंकि यहाँ देखिए I know that he was innocent, इस सेंटेंस में ध्यान दीजिए, यहाँ ये रिलेटिव प्रोनाउन नहीं है। क्यों नहीं है, क्योंकि दैट अपना आया, इसका कुछ काम नहीं है, इसने अपने पीछे वाले से इस आगे वाले का कोई संबंध नहीं जोड़ा। जबकि पीछे वाले में क्या था, ये दैट क्या कर रहा था, इस सेंटेंस का इस सेंटेंस से, यानी कि अगर ये नहीं आता तो ये, ये पीछे वाला सेंटेंस आगे नहीं बढ़ पाता शायद, ठीक है। लेकिन यहाँ क्या हुआ, यहाँ ये सेंटेंस जो है आराम से आगे बढ़ रहा है, कोई दिक्कत इसको नहीं हो रही है ना, इसको तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है, तो इसलिए ये ध्यान दीजिए, I know that he was innocent. यहाँ क्या हुआ, ये दैट जो है ये कुछ नहीं कर रहा, सिर्फ आ रहा है अपना चुपचाप, बस दैट. I know that, मैं यह जानता हूँ कि वह इनोसेंट है, हो गया बस, मैं यह जानता हूँ। अब ये दैट न भी रहे, ज़रा बनाइए I know, मैं जानता हूँ, सिर्फ बोल दीजिए he was innocent, I know he was innocent, that हटा दीजिए। जब दैट हटा दिया, यानी यहाँ पे ये कंजंक्शन था, तो भी कोई फ़र्क बहुत विशेष नहीं पड़ रहा। लेकिन यहाँ अगर दैट हटा दिया, थोड़ा सा फ़र्क लगेगा, लगेगा कि सेंटेंस जो है अधूरा है, यानी कि ये रिलेटिव प्रोनाउन है यहाँ पे दैट। क्यों? क्योंकि इस सेंटेंस को इस सेंटेंस से ये जोड़ता है और आगे भी बढ़ाता है, यानी कि ऐसा लगता है कि ये सेंटेंस अगर हम बीच में दैट न लगाएँ तो ये आगे नहीं बढ़ेगा। दिस इज़ द बुक, यह वही बुक है दैट जिसको आई बॉट यस्टरडे, मैंने कल खरीदा था, ठीक है। यहाँ पे दैट आया, कुछ नहीं, ये I know अलग, I was innocent, he was innocent अलग, यानी कोई कोई रिलेशन नहीं। चलिए ये तो बात रही रिलेटिव प्रोनाउन और कंजंक्शन को समझने की। आगे कहता है कि रिलेटिव एडवर्ब दो क्लॉजेज को जोड़ने के साथ साथ अपने बाद आने वाले क्लॉज के वर्ब को मॉडिफाई करता है तथा प्रीपोजिशन। यहाँ पहले इस चीज़ को समझिए, रिलेटिव एडवर्ब क्या कर रहा है जी, दो क्लॉजेज को जोड़ने के साथ साथ अपने बाद आने वाले क्लॉज के वर्ब को मॉडिफाई करता है। आइए देखते हैं कैसे। तो यहाँ आप देखिए, कहता है कि this is the house where he lived, यह वही घर है जहाँ वह रहता था, ठीक है। अब यहाँ ये एडवर्ब है, ठीक है, यहाँ रिलेटिव एडवर्ब है, रिलेट किया इस सेंटेंस को इस सेंटेंस, इस ही लिव्ड से सेंटेंस से। तो अब यहाँ देखिए, he found the watch where he had left it, यहाँ ये कंजंक्शन है, कैसे? यहाँ देखिए, या यहाँ तो कुछ थर्ड नंबर में ये जो वेयर था इसने इसको मॉडिफाई किया ही है, where he lived, this is the house where he lived, यह वही घर है जहाँ वह रहता था, यानी स्पेशल जगह है कोई रहने वाली, और इसीलिए ये जो है यहाँ पे वेयर ये मॉडिफाई कर रहा है लिव्ड को, इसीलिए ये रिलेटिव एडवर्ब है, ठीक है। Question number four, point number four कहता है कि he found the watch where he had left in, यहाँ ये कंजंक्शन है, क्यों? क्योंकि ये दोनों सेंटेंसेस को जोड़ रहा है।
He found the watch, उसे घड़ी मिल गई, उसने घड़ी ढूंढ ली। Where he left it, left it, जहाँ उसने छोड़ी थी, ठीक है। बहुत विशेष कुछ नहीं है। He found the watch, अगर वेयर हटा दें he had left it तो भी चलेगा। He found the watch he had left it, where he had left it भी कहें तो चलेगा, नहीं नहीं चलेगा actually. He found the watch where he had left it, थोड़ा सा तो अंतर लगेगा लेकिन फिर भी। He found the watch he had left it another place, at another place, ये भी आप कह सकते हैं। तो वेयर जो है कि यहाँ पे कंजंक्शन हो गया। अगला कह रहा है कि I have been busy since Monday, I have been busy since Monday. अब यहाँ प्रीपोजिशन को बता रहा है, मैं सोमवार से, कब से? सोमवार से। ये सिंस क्या कर रहा है, मंडे को जस्टिफाई कर रहा है कि मैं सोमवार से बिजी हूँ। अब यहीं पे सिक्स नंबर में जो है ये कंजंक्शन है, यहाँ ऊपर वाले में ये प्रीपोजिशन था सिंस, लेकिन सिक्स नंबर में जो सिंस है ये क्या है, कंजंक्शन है। कैसे? We shall go since you desire it, हम लोग तब जाएँगे जब आपकी इच्छा होगी, जब आप ऐस, आप, आपकी ऐसी इच्छा होगी। यहाँ पे जो है प्रीपोजिशन, मैं आपको बता दूँ, ऊपर मैंने आपको पढ़ाया नहीं, कहता है कि प्रीपोजिशन जिस नाउन या नाउन इक्विवेलेंट के पहले प्रयुक्त रहता है उसका संबंध वाक्य के किसी दूसरे शब्द या शब्दों से कराता है, ठीक है। प्रीपोजिशन का यही काम है, ठीक है। जैसे यहाँ पे सिंस ने किया, we shall go, sorry sorry question number five, I have been busy since Monday. मैं कब से बिजी हूँ जी? सिंस मंडे, सोमवार से, यानी कि ये देख लीजिए आप सिंस मंडे, यानी इसको कोरिलेट कर रहा है। यहाँ क्या, we shall go since you desire it, हम तब जाएँगे जब आपकी इच्छा होगी। यहाँ कोई कोरिलेशन नहीं है, या ऐसा नहीं है कि इस सेंटेंस को बढ़ाने के लिए इस वर्ड की ज़रूरत थी तब ये सेंटेंस बढ़ता है, ऐसा तो नहीं है ना। इसीलिए यहाँ ये कंजंक्शन है। या कंजंक्शन यानी चुपचाप सिर्फ आता है अपना, अपनी भूमिका निभाने, किसी सेंटेंस को आगे बढ़ाने के लिए या किसी सेंटेंस को जोड़ने के लिए नहीं। ये सिर्फ अपनी भूमिका निभाने आता है, अपने काम से काम है, आया और वहाँ पे अपना फिलअप किया और गया, बस इतना ही काम है कंजंक्शन का। कह रहा है कि एक ही शब्द किसी वाक्य के, किसी वाक्य में कंजंक्शन के रूप में प्रयुक्त हो सकता है तो दूसरे वाक्य में अन्य पार्ट्स ऑफ स्पीच के रूप में। जैसे यहाँ आप इसको पढ़ सकते हैं, मैंने समझाया है, थोड़ा सा आप ऊपर ध्यान दिए होंगे तो आप इसको रीड करें, मैं समझा भी देता हूँ, मैंने समझाया भी है पहले। कहते हैं कि the train had started before we reached the station, train शुरू हो चुकी थी इससे पहले कि हम लोग स्टेशन पहुँचते हो गया। यहाँ पे इस सेंटेंस को इस सेंटेंस से जोड़ा नहीं गया है।
जोड़ा जरूर गया है, लेकिन इस सेंटेंस को, ये सेंटेंस को, ये सेंटेंस आगे नहीं बढ़ाता। जबकि यहाँ पे ध्यान दें, he stood before the gate, कहाँ बैठा, वो कहाँ खड़ा था, खड़ा था। अब ये थोड़ा सा अधूरा लग रहा है सेंटेंस, लेकिन इसको बढ़ाने का काम बिफोर करता है कि वो कहाँ खड़ा था, तो गेट के सामने खड़ा था। बिफोर मीन्स सामने भी होता है प्रीपोजिशन में, ठीक है। तो ही स्टूड कह दिया, वो खड़ा था, लेकिन अब ये मन में प्रश्न होगा कहाँ खड़ा था, तो बिफोर the gate, gate के सामने खड़ा था। तो इस तरीके से इस सेंटेंस को बढ़ाने का काम इस बिफोर ने किया, तो आगे, आगे वाला सेंटेंस आया। अगला कह रहा है, देखें यहाँ एडवर्ब है, ये बिफोर यहाँ एडवर्ब है, कैसे, I have not seen this before, मैंने इसे पहले नहीं देखा था। तो यहाँ बिफोर पहले के सेंस में आएगा, तो I have not seen this before यानी मैंने इसको पहले नहीं देखा था। तो यहाँ भी आप देखेंगे कि ऐसा लग रहा है कि अगर हम बिफोर को हटा दें तो कुछ मिसिंग लगेगा, तो इसीलिए यहाँ पे भी हम कह सकते हैं कि इस सेंटेंस को बढ़ाने के लिए बिफोर आया, यानी बिफोर की ज़्यादा भूमिका है, जबकि कंजंक्शन की स्थिति में उस बिफोर की ज़्यादा भूमिका नहीं होगी। कंजंक्शन जब भी होगा तो वो अपनी ज़्यादा भूमिका नहीं निभाएगा, वो अपने काम से काम रखेगा, जबकि बाकी जो भी आएँगे वो अपनी भूमिका निभाएँगे और पिछले सेंटेंस को अगले सेंटेंस से जोड़ेंगे भी और बढ़ाएँगे भी आगे, ठीक है। ये एक जो की पॉइंट है इसको ध्यान में रखें हमेशा, ठीक है। कह रहे हैं I will not let you go except you give me some money, I will not let you go, मैं तुम्हें जाने नहीं दूँगा, एक्सेप्ट कब, जब तक कि you give me some money, तुम मुझे कुछ पैसे नहीं दे देते। यहाँ अब देखिए you I will not let you go, ये अगर सिर्फ इतना ही है तो भी समझ में आता है कि हाँ मैं तुम्हें जाने नहीं दूँगा, ठीक है। लेकिन अब इससे प्रश्न शायद मन में नहीं आएगा कि क्यों नहीं जाने दूँगा, क्या कारण है नहीं जाने दूँगा, हो सकता है आ भी जाए, लेकिन बहुत नेसेसरी नहीं है। यहाँ एक्सेप्ट आया और ये कंजंक्शन है, क्यों, क्योंकि ये सिर्फ जोड़ रहा है चीज़ों को, ठीक है। एक्सेप्ट ना आए दूसरा कुछ वर्ड आए तो भी काम चलेगा, लेकिन पीछे के सेंटेंसेज में अगर वो वर्ड्स ना आते तो काम गड़बड़ हो जाता, चीज़ें गड़बड़ हो जाती। अगला कह रहा है कि if we accept Hari, if we accept Hari all are to be blamed, ठीक है। अगर हम if we accept Hari all are to be blamed, अगर हम हरी को छोड़ देते हैं तो क्या होगा, बाकी सब पे इल्ज़ाम आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये वर्ब हो गया। यहाँ तो सीधे सीधे ये सिंपल है, ये वर्ब लग रहा है, ठीक है। आगे आइए, कहता है काइंड्स ऑफ द कंजंक्शन, इसको समझना जरूरी है। कंजंक्शन दो प्रकार के, कौन कौन से, कोऑर्डिनेटिंग और सबऑर्डिनेटिंग, ध्यान रखिएगा कौन कौन से कंजंक्शन, कोऑर्डिनेटिंग और सबऑर्डिनेटिंग, ठीक है। क्या कह रहा है कि कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन एक ही स्तर के दो आइटम्स को जोड़ने वाले कंजंक्शन कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन कहलाते हैं। जैसे ये कौन कौन से एग्जाम्पल हैं, एंड बट और ऑल्सो, ये सब जो लिखे हुए हैं आप रीड कर सकते हैं वीडियो पॉज करके। कैसे इन वाक्यों में मोटे अक्षरों पे छपे हुए शब्द कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है। कैसे, Ram and Shyam are friends, ठीक है, राम और श्याम फ्रेंड्स हैं, ठीक है। ध्यान दें, राम और श्याम एक ही स्तर के हैं, तो ये क्या हो गया, कोऑर्डिनेटिंग हो गया। गिव मी अ पेन और पेंसिल, दोनों लिखने वाली चीज़ें हैं, ठीक है। तो पेन और पेंसिल, यानी और आके जोड़ रहा है, यानी पेन और पेंसिल एक ही स्तर की चीज़ें हैं, यानी कि दोनों लिखने वाली चीज़ें हैं और इसलिए और जोड़ रहा है, इसलिए और क्या है, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है। Ram is poor but honest, Ram गरीब तो है लेकिन ईमानदार है, ठीक है। ये बात किसके बारे में हो रही है, राम के बारे में, यानी ये दोनों इक्वल हैं। अब ये इक्वल बिल्कुल जो है कि ये ऐसे लग रहा है कि हाँ ये एक आदमी के लिए कही जा रही है और इसलिए ये इक्वल लग रहे हैं, इसलिए यहाँ पे बट क्या हो जाएगा, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन हो जाएगा। अगला जो है वो कहता है कि इधर राम और Geeta is to be blamed, या तो राम को या फिर गीता को ब्लेम किया जाए, ठीक है। तो यहाँ देखिए इधर या तो, ये भी कंजंक्शन है, किसके विषय में, राम और गीता के विषय में। और यहाँ राम और गीता इक्वली आदमी है भाई, दोनों हो सकता है विक्टिम हो या फिर हो सकता है कि वो आरोपी हो, अ, हो सकता है कि वही उ-, उन्होंने कोई गलती की हो तो भी तो ही ना ब्लेम कीजिएगा। तो ऐसे में इधर राम और Geeta is to be blamed, या तो राम को या फिर गीता को ब्लेम किया जाए। He knows both Hindi and English, वह दोनों जानता है, दोनों जानता है, क्या क्या, तो हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही सब्जेक्ट्स हैं, भाषाएँ हैं, दोनों ही भाषाएँ हैं, तो इसलिए एंड का यूज हुआ और ये कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होगा। अगला कह रहा है कि एक्सप्लेनेशन, अब ये एक्सप्लेनेशन आप पढ़ सकते हैं, मैंने ऊपर एक्सप्लेन कर दिया है इसलिए आप इसको पढ़ सकते हैं।
आगे देखिए, अब कहता है कि सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस, इनको ध्यान दें। कहता है कि जो कंजंक्शन सबऑर्डिनेट क्लॉज को प्रिंसिपल क्लॉज से जोड़ता है वह सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन कहलाता है, यानी कि क्लॉज को जोड़े। कैसे, आइए ध्यान दें। He said that, ये तो नरेशन है, ठीक है, ये नरेशन आपको दिख भी रहा होगा। He said that, he said that he was absent. अब यहाँ देख लीजिए, दो क्लॉज आया, he said और ही, he was absent, ये, ये दैट जोड़ रहा है, तो यहाँ इक्वल नहीं लगता, ये ध्यान रखना है। ऐसे में ये क्या हो जाएगा, subordinating conjunction. You will pass if you work hard, if, ठीक है ना, इफ, तो ऐसे में इफ क्या हो जाएगा, यहाँ ध्यान दीजिए, दो सेंटेंसेज को जोड़ रहा है, दो क्लॉज को जोड़ रहा है, इसलिए ये सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है। अगला है I like him because he is honest, यहाँ भी देखिए दो सेंटेंसेज को जोड़ रहा है, इसलिए ये सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है। तो जो मूल अंतर है कोऑर्डिनेटिंग में और सबऑर्डिनेटिंग में, वो ध्यान दीजिएगा कि कोऑर्डिनेटिंग जो है वो दो वर्ड्स को जोड़ेगा, और कैसे वर्ड्स को जोड़ेगा, एक जैसे लगने वाले से, Ram and Geeta, Ram and Shyam, pen और पेंसिल, हाँ ठीक है, रिवर और लेक, दोनों वाटर बॉडीज़ हैं, रिवर एंड लेक, या फिर सन और मून, दोनों सेलेस्टियल बॉडीज हैं, ठीक है, तो इसलिए सन और मून, सन और, अ, मार्स, सन और अर्थ, ठीक है, मून और जुपिटर, इस तरीके से हम एक जैसे लगने वाले वर्ड्स जो लगे कि एक ही जाति प्रजाति के हों, हाँ, यानी दोनों में कुछ समानता हो, कोई कहीं से कोई भाई बंधु लगता हो, ऐसे वर्ड्स को हम आसान भाषा में कहें तो हम किससे जोड़ते हैं, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से जोड़ते हैं। और अगर क्लॉज को जोड़ना हो यानी सेंटेंसेज को, बेसिक बिल्कुल सेंटेंसेज को जोड़ना हो तो हम सबऑर्डिनेटिंग क्लॉज को यूज करते हैं। हो गया, यही तो था। अब देखिए आपके सामने एक्सरसाइज है, आप इसको समझें और बनाएं। इसका जो एक्सरसाइज है, आपके पास अगर बुक हो तो अच्छी बात है, नहीं बुक हो तो आप इसको यहीं पे पॉज करके भी बना सकते हैं। मैं थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ दे रहा हूँ, आप इसको पॉज करके बना सकते हैं। ये रहा आपका बाकी, ये बाकी का नहीं, आगे कोई एक्सरसाइज नहीं है, मात्र यही एक्सरसाइज है। इसका जो आंसर है एक्सरसाइज 17 का, ये अलग मेरे वीडियो वाले सेक्शन में प्लेलिस्ट है अलग, जिसका एक्सरसाइज मैं अलग बना के डालता हूँ ताकि आपको असुविधा ना हो। आपने जो एक्सरसाइजेज बनाए हैं उसमें आपको सहूलियत हो, तो इसलिए एक्सरसाइज 17 आप बनाएँ और फिर मैं जब आंसर अपलोड कर दूँगा तो उससे ज़रूर मिलाएँ।
ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। शुभ रात्रि, क्योंकि इस समय रात का समय है, मैं जब वीडियो बना रहा हूँ। अगर आप दिन में देख रहे हैं तो आपके लिए गुड मॉर्निंग। Thank you.